हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम इकोलॉजी में El Nino और La Nina Effects के बारे में स्टडी करेंगे। El Nino और La Nina दोनों ही ग्लोबल क्लाइमेट फिनोमिनन हैं जो कि पैसिफिक ओशियन में वाटर टेम्परेचर में साइक्लिकल शिफ्ट्स जो होते हैं उनके कारण देखने को मिलते हैं। यानी कि जो पैसिफिक ओशियन है उसमें जो पानी का तापमान है, जब उसमें कुछ साइक्लिकल चेंजेस होते हैं, कुछ परिवर्तन होते हैं जिनके कारण या तो टेम्परेचर बढ़ जाता है या घट जाता है नॉर्मल से, तो उन क्लाइमेटिक फिनोमिनन को हम El Nino और La Nina बुलाते हैं। ये जो दोनों तरह के क्लाइमेटिक प्रोसेसेस हैं ये हालांकि पैसिफिक ओशियन के इक्वेटर वाले हिस्से में जनरली देखने को मिलते हैं, उसके बहुत ही स्मॉल सेक्शन में, लेकिन ये पूरे क्लाइमेट को ग्लोबली जो क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं उनको अफेक्ट करते हैं। पूरे पृथ्वी में जो क्लाइमेट की कंडीशंस पाई जा रही हैं, जो वहाँ की मौसमी कंडीशंस हैं उनको अफेक्ट करते हैं, तो इसलिए इनकी स्टडी इम्पोर्टेंट है। तो इनके कारण टेम्परेचर पर प्रभाव पड़ता है, पैसिफिक ओशियन के टेम्परेचर पर, खासकर इक्वेटर वाले हिस्से में, और उसके कारण फिर जो रेनफॉल का पैटर्न है, बारिश होने का जो पैटर्न है अलग-अलग हिस्सों में दुनिया के, वो अफेक्टेड होता है। El Nino और La Nina इवेंट्स जो हैं नौ से बारह महीने के बीच तक इतने लंबे चल सकते हैं और ये हर दो से सात साल में बार-बार पीरियोडिकली, साइक्लिकली देखने को मिल सकते हैं, रिपीट होते रहते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं El Nino की। तो El Nino में क्या होता है कि जो पैसिफिक इक्वेटर वाला हिस्सा है वहाँ पे जो पानी है उसके तापमान की, तापमान जो है उसमें अब एक तरह का इंक्रीज देखने को मिलता है। वो जो तापमान है पानी का वो बढ़ जाता है, यानी वहाँ के पानी की वार्मिंग देखने को मिलती है। तो होता क्या है, जनरली इक्वेटर के अराउंड जब भी नॉर्मल वेदर रहता है, सामान्य मौसमी, मौसमी कंडीशंस रहती हैं मौसम की, तो ट्रेड विंड्स जो चलती हैं वो वार्म वाटर को या गर्म पानी को पैसिफिक ओशियन के ट्रॉपिकल हिस्से में वो उसे ईस्ट से वेस्ट की तरफ लेकर जाती हैं। तो क्या हो रहा है यहाँ, ट्रेड विंड्स जो हैं वो पैसिफिक ओशियन के गर्म पानी को ईस्ट से वेस्ट दिशा की ओर लेकर जाती हैं जनरली जब नॉर्मल वेदर होता है। तो इससे क्या होता है, वार्म वाटर का डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है ओशियन के, पैसिफिक ओशियन के उन हिस्सों में जहाँ पर पानी का जो तापमान है वो कंपैरेटिवली कम है। तो एक तरह से पूरे ओशियन का जो पानी का तापमान है वो कांस्टेंट सा या आसपास रहता है। तो क्योंकि गर्म हिस्से से पानी ठंडे हिस्से में ट्रांसफ़र हो रहा है ट्रेड विंड्स के चलने के कारण। तो इससे क्या होता है, पूरे ओशियन का तापमान जो है एक तरह से समान बना रहता है। लेकिन ऐसे टाइम पर El Nino, मान लीजिए अगर उस साल El Nino की कंडीशंस या फिनोमिना देखने को मिलता है तो उसमें क्या होता है, ये जो ट्रेड विंड्स हैं ये वीक पड़ जाती हैं, कमज़ोर हो जाती हैं और ये जो ट्रांसफ़र है या ट्रैवलिंग है वाटर की जो ईस्ट से वेस्ट की तरफ हो रही है, जिसमें गर्म पानी ठंडे हिस्सों में जा रहा था, वो नहीं हो पाता है। तो उसके कारण क्या होता है कि ये विंड्स एक्चुअली अपनी डायरेक्शंस बदल लेती हैं और रिवर्स में बहना शुरू करती हैं, जिसके कारण उल्टा जो है फिनोमिना देखने को मिलता है, यानी कि गर्म पानी वापस से ईस्ट की तरफ ही बहने लगता है और जो पैसिफिक ओशियन का जो गर्म वाला हिस्सा है उसमें टेम्परेचर जो है और ज़्यादा बढ़ जाता है। जो ओशियन का सरफेस टेम्परेचर है वाटर का वो कम से कम एक से तीन डिग्री फ़ारेनहाइट के बीच तक बढ़ सकता है और ये कंडीशन कुछ महीनों या सालों तक रह सकती है। तो यानी कि ओवरऑल El Nino के कारण जो पैसिफिक ओशियन का जो तापमान है पानी का वो बढ़ जाता है। इसकी वजह से क्या इम्पैक्ट होता है वो हम आगे देखेंगे। फिर हम देखते हैं कि ला नीना क्या है। ला नीना भी अपोजिट होता है El Nino का, यानी कि जो नॉर्मल वेदर के दौरान जो हो रहा था, ट्रेड विंड्स जो है वार्म वाटर को ईस्ट से वेस्ट की तरफ लेके जा रही थी, ला नीना में वही होता है, लेकिन थोड़ा ये जो प्रोसेस है वो इंटेंसिफाई हो जाता है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि जो ओशियन का सरफेस टेम्परेचर है पानी का वो एक्चुअली कूल डाउन हो जाता है, क्योंकि ज़्यादा जो वार्म वाटर है जो वेस्ट की तरफ जा रहा है वो इतने लेवल पे होता है कि उसकी वजह से उस हिस्से में पानी का टेम्परेचर जो नॉर्मल रहना चाहिए था उसके मुकाबले और गिर जाता है। तो वहाँ पे एक तरह से कूल एरिया या ठंडा पानी का जो हिस्सा है वो देखने को मिलता है। तो La Nina generally El Nino के बाद होने वाला एक इवेंट है, लेकिन ये हमेशा ज़रूरी नहीं है कि हर El Nino इवेंट के बाद आपको एक ला नीना इवेंट जो है वो देखने को मिले। तो ये आप देख सकते हैं कि El Nino में क्या होता है कि जो वार्म वाटर जिसको ईस्ट से वेस्ट जाना था वो नहीं जा पाता, उल्टा वापस आ जाता है ईस्ट की तरफ, और इस वजह से पैसिफिक ओशियन में वो जो हिस्सा है उसका टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है। जबकि ला नीना में क्या हो रहा है, जो ईस्ट से वेस्ट जाना था वार्म वाटर, वो जो प्रोसेस है वो ज़्यादा इंटेंसिफाई हो जाता है और ज़्यादा अच्छे से होता है कि वो जो हिस्सा है पैसिफिक ओशियन का, उसका टेम्परेचर जो एक्चुअली बहुत ही लो नॉर्मल से भी लो हो जाता है। तो ये दोनों El Nino और La Nina आप देख सकते हैं अपोजिट फिनोमिना है। अब हम देखते हैं इनके अफेक्ट के बारे में। तो El Nino और La Nina का अफेक्ट ओशन के टेम्परेचर पर पड़ रहा है, ये आपने देखा El Nino की वजह से वो टेम्परेचर जो है बढ़ जाता है, जबकि La Nina की वजह से टेम्परेचर ओशन वाटर का नॉर्मल से भी कम हो जाता है। लेकिन इसका अफेक्ट जो है वो लैंड पर, ग्लोबल क्लाइमेट पैटर्न पर, यानी पूरे दुनिया में जो अलग अलग हिस्से हैं, खासकर इक्वेटर के आसपास के हिस्से, वहाँ पर रेनफॉल के पैटर्न पर, यानी वहाँ पर कैसी बारिश होगी उस पर बहुत पड़ता है। हो सकता है कि El Nino के कारण जो है वहाँ पर अकाल पड़ जाए, यानी ड्रॉट की कंडीशन देखने को मिले, जबकि La Nina के कारण वहाँ पर रेनफॉल ज़्यादा हो और बाढ़ जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाए। तो जनरली ऐसा ही होता है कि El Nino के साथ में अगर El Nino का फिनोमिना उस साल देखने को मिले तो क्या होता है कि रेनफॉल जो है वो कम होती है, यानी बारिश कम होती है और अकाल जैसी स्थितियाँ देखने को मिलती हैं। लेकिन अगर La Nina का अफेक्ट हुआ है तो उस साल रेनफॉल नॉर्मल से अधिक होती है और बाढ़ जैसी सिचुएशंस उत्पन्न हो जाती है। लेकिन ये हमेशा ज़रूरी नहीं है, कभी-कभी क्या होता है El Nino के साथ भी आपको बाढ़ जैसी स्थिति देखने को मिल सकती है। फॉर एग्जांपल के लिए 2015 में El Nino की वजह से बाढ़ और कुछ इलाकों में अकाल भी देखने को मिला था, यानी दोनों ही सिचुएशंस देखने को मिली थी। El Nino और La Nina का जो अफेक्ट है वो सबसे ज़्यादा इक्वेटर के अराउंड जो कंट्रीज़ हैं उन पर पड़ता है, जिसमें कि सेंट्रल और साउथ अमेरिका आती हैं, कैरिबियन है, साउथ ईस्ट एशिया है, ईस्टर्न और सदर्न अफ्रीका है, ये देश जो हैं ये सबसे ज़्यादा अफेक्टेड होते हैं। तो ये जो हिस्से हैं एक्चुअल में सबसे ज़्यादा हार्डेस्ट हिट होते हैं और ये सबसे ज़्यादा पुअर रीजन्स भी हैं कंट्रीज़ के। तो इनकी वजह से, क्योंकि ये एग्रीकल्चर पर बहुत डिपेंडेंट होते हैं, इनमें जो कंडीशंस होती हैं अकाल की या बाढ़ की वो काफ़ी भयावह देखने को मिलती। अगर हम इंडियन वेदर की बात करें तो इम्पैक्ट देखें El Nino और La Nina का, तो El Nino में क्या होता है कि अगर मान लीजिए El Nino फिनोमिना हुआ है तो विंटर के दौरान इंडियन सब कॉन्टिनेंट में गर्माई देखने को मिलेगी, यानी विंटर में टेम्परेचर उतना डाउन नहीं होगा, इतनी प्रचंड सर्दियाँ जो हैं वो नहीं पड़ेंगी उस साल। लेकिन गर्मियों में हो सकता है इसकी वजह से अकाल पड़े और जो मानसून है हमारा उसमें कमी देखने को मिल सकती है। जबकि La Nina अगर उस साल देख हुआ है पैसिफिक ओशन में तो उसकी वजह से हमारे कंट्री में सामान्य से अच्छा मानसून देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अगर हम El Nino के केसेस देखें इंडिया में तो 2002, 2009 में इंडिया में El Nino का इफेक्ट देखने को मिला था, जिसके कारण रेनफॉल में यानी बारिश में कमी देखी गई थी, यानी उस दौरान अकाल पड़ा था। लेकिन El Nino जब उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ सत्तानवे में भी देखने को मिला, उस दौरान जो मानसून था वो नॉर्मल रहा, यानी चार सालों में El Nino का इफेक्ट देखने को मिला तो उसमें से केवल पचास परसेंट केसेस में ही El Nino की वजह से ड्रॉट या अकाल जैसी कंडीशन जो है इंडिया में देखने को मिली। इसके अलावा कुछ फसलें हैं जैसे कि पैडी, मेज़, ग्राउंडनट, ग्वार की, कैस्टर की, तूर, मूंग की, बाजरा की, ये जो फसलें हैं ये El Nino के कारण इनके उत्पादन में कमी भी देखने को मिलती। तो El Nino और La Nina जैसा कि आप देख सकते हैं ये आ, इनका अफेक्ट जो है पूरे वर्ल्ड के और ख़ासकर इक्वेटर वाले हिस्से में जो कंट्रीज़ हैं उनमें रेनफॉल पर और वहाँ के टेम्परेचर पर देखने को मिलता है।